तो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से आप सभी का sunny tech के यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि whatsapp में फ़ोटोज़ की जितनी भी setting है उन सभी सेटिंग्स के बारे में आज की इस video में मैं बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, video के थंबनेल में आप देख ही चुके होंगे कि मैं whatsapp की कौन कौन सी सेटिंग्स बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों एक सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर कर लेना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने whatsapp को ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक setting बताने वाला हूँ, जिस setting में दोस्तों आप किसी को भी फोटो सेंड करोगे तो सामने वाला बंदा सिर्फ उस फोटो को सिर्फ एक ही बार देख सकेगा और वो फोटो वो बंदा डाउनलोड भी नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं मेरे अदर अकाउंट पे एक फोटो सेंड करके भी आप सभी को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों फोटो सेंड करने के लिए दोस्तों आप इस वाले आइकॉन पर क्लिक करोगे और यहाँ पे आप gallery पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको एक फोटो ले लेना है। जैसे कि आप मैं ये वाला फोटो ले लेता हूँ। तो दोस्तों इस फोटो पे आप जैसे ही क्लिक करोगे और यहाँ से आप फोटो तो सेंड कर देते हो, लेकिन दोस्तों फोटो सेंड करने से पहले दोस्तों अगर आप आपको ये वाला आइकॉन पे आप ऐसे क्लिक कर लोगे और उसके बाद दोस्तों अगर आप फोटो सेंड करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से कुछ आपका फोटो सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे अदर अकाउंट में फोटो मैसेज भी आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं मेरा अदर अकाउंट ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मेरा अदर अकाउंट ओपन कर लिया है। तो इस वाले फोटो को मैं सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ। तो इसे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसे मैंने डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पे मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही ओपन कर लेता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फोटो ओपन हो चुका है। तो अगर यहाँ से मैं इसे बैक कर लेता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो ये फोटो को मैंने बैक कर लिया है। और दोस्तों अगर मैं वापस ओपन करना चाहूँगा तो दोस्तों ये फोटो जो है ओपन नहीं होगा। सिर्फ दोस्तों ये फोटो सिर्फ एक ही बार ओपन होगा और ये फोटो जो है डाउनलोड भी नहीं हो सकता, सिर्फ एक बार वो देख सकेगा, बस उतना ही होगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये टिप्स आपको पहले से ही पता थी तो दोस्तों video में कमेंट करके आप बता सकते हो कि आपको ये टिप्स पहले से ही पता थी या नहीं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट setting में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप एचडी क्वालिटी में फ़ोटोज़ कैसे सेंड कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे यहाँ से आप gallery में से कोई भी फ़ोटो सेंड करते हो तो दोस्तों आपका फ़ोटो जो भी क्वालिटी का रहेगा वही क्वालिटी सामने वाले को रिसीव नहीं होगा। तो दोस्तों अगर दोस्तों आपको सेम क्वालिटी में फ़ोटो सेंड करना है तो दोस्तों उसके लिए सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री लाइन्स मिल जाएगी, तो उस थ्री लाइन पे आपको ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक इमेज का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली आपको इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके मोबाइल में जितने भी photos के फोल्डर रहेंगे वो सारे के सारे यहाँ पे शो करने लगेंगे। तो दोस्तों उन फोटो में से आपको कोई भी फोटो लेना चाहोगे तो उस फोल्डर को ओपन कर लेना है और यहाँ से आप कोई भी फोटो ऐसे सिलेक्ट कर लेना। तो दोस्तों सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ऐसे सेंड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट में आपका फोटो जो है वो सेंड हो जाएगा। उससे दोस्तों आपके फोटो की जो भी क्वालिटी रहेगी वो सेम क्वालिटी में सामने वाले को भी सेम क्वालिटी में फोटो रिसीव हो जाएगा। तो दोस्तों ये टिप्स भी बहुत ही अच्छी है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट setting यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, उसमें बताऊंगा कि दोस्तों आप whatsapp में 30 से ज़्यादा फोटो एक साथ कैसे सेंड कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली दोस्तों आपको इस वाले आइकन पे ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर दोस्तों यहाँ पे आप gallery वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हो, अगर उसमें से दोस्तों आप फोटो सेंड करना चाहोगे तो उसमें से दोस्तों आप 30 से ज़्यादा फोटो सेंड नहीं कर पाओगे। तो उसके लिए सिंपली दोस्तों आपको ये जो डॉक्यूमेंट वाला ऑप्शन है उस पर आपको इसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री लाइन्स मिल जाएगी, तो उस पर आपको इसे क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इमेज वाले ऑप्शन पे ऐसे क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके मोबाइल में फोल्डर के जितने, यानी कि फोटोज़ के जितने भी फोल्डर रहेंगे वो सारे के सारे यहाँ पे शो करने लगेंगे। तो दोस्तों आपको जो भी फोटो सेंड करने हैं उस फोल्डर को ओपन कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ से आपको वो फोटो सिलेक्ट कर लें। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने फोटो सिलेक्ट कर लिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि फोटो 98 फोटो यहाँ पे सिलेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे जितनी चाहे फोटो सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ से इसे सेंड भी कर सकते हो। तो इस यहाँ पे फोटो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सिलेक्ट सिलेक्ट का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे सेंड कर लेना है। इससे दोस्तों आपका फोटो एच डी क्वालिटी में सेंड हो जाएंगे, यानी कि आपको फोटोज़ भी, फोटोज़ की क्वालिटी भी एच डी क्वालिटी में सेंड होगी, जैसे कि डॉक्यूमेंट में सारे के सारे फोटो सेंड हो रहे हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप whatsapp में किसी को भी 30 से ज़्यादा फोटो एक साथ सेंड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट setting यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप whatsapp में जो भी photos डाउनलोड करते हो, अगर दोस्तों आपको वो photos अपने gallery में सेव करना है या नहीं करना है इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों उससे उसका setting करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको setting वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। setting वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक चैट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको ऐसे क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो इसमें दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मीडिया विजिबिलिटी करके। तो दोस्तों अगर इस वाले ऑप्शन को अगर आप ऑफ रखते हो तो दोस्तों आप whatsapp पे जो भी photos डाउनलोड करोगे वो फोटो आपके gallery में शो नहीं होगे। इसका मतलब आपके फोटो whatsapp के फोटो जो है वो gallery में सेव नहीं होंगे। अगर दोस्तों आप इस वाले ऑप्शन को ऑन रखते हो तो दोस्तों आप whatsapp के जितने भी फोटो डाउनलोड करोगे वो आपके सीधे gallery में भी शो करेंगे, यानी कि gallery में भी सेव हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लास्ट setting के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें दोस्तों आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि whatsapp के फ़ोटो ऑटो डाउनलोड कैसे बंद करना है। जैसे कि दोस्तों आपको कोई भी whatsapp पे फ़ोटो सेंड करता है वो वो फ़ोटो जो है अपने आप डाउनलोड हो जाता है। अगर दोस्तों आपको बंद करना है तो दोस्तों उसके लिए सिंपली दोस्तों आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको setting वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। setting वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है स्टोरेज एंड डाटा, इस वाले ऑप्शन पे आपको इसे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फोटोज़, ऑडियोज़ और ये वीडियोज़ और डॉक्यूमेंट, इन सारे ऑप्शन या ये सारे ऑप्शन के टिक मार्क जो है आपको हटा देना है और यहाँ से इसे ओके कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे भी आप देख सकते हो व्हेन कनेक्ट ऑन वाईफाई, तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको इन सारे टिक मार्क निकाल लेना है और यहाँ से इसे ओके कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे भी आपको इस वाले आइकन पे भी क्लिक करके इस सारे ऑप्शन को ये टिक मार्क निकाल लेना है और यहाँ से इसे ओके कर लेना है। इससे दोस्तों आपके फोटोज वीडियोस कोई भी अपने आप डाउनलोड नहीं होगे, आप जब भी डाउनलोड करना चाहोगे तभी डाउनलोड होगा। अगर दोस्तों आप चालू रखना चाहते हो, ऑटो डाउनलोड चालू रखना चाहते हो, तो इन सारे टिक मार्क को ऐसे ऑन करके यहाँ से इसे ओके कर लेना। तो दोस्तों आपके जैसे ऑटो डाउनलोड जो है वो चालू ही रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से दोस्तों ये आपको मैंने whatsapp में photos की जितनी भी setting है उन सभी settings के बारे में बता चुका हूँ। तो दोस्तों video पसंद आया होगा तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you दोस्तों।